देश में बैंकिंग लेंदेन पर नजर रखने वाले भारती रिजर्ब बैंक के नाम पर आए दिन कोई न कोई धोखादड़ी होती ही रहती है आपको फेक कॉल्स और फेक मेसेजिस तो याद ही होगे जिनमें कोई न कोई इनाम देने की खुछना की जाती थी लेकिन ये अब धोखादड़ी इससे भी कहीं जादा आगे बढ़ चुकी है कुछ अग्यात लोगों ने RBI की वेबसाइट की ही हूबहू नकल तयार कर दी है RBI ने खुद इसकी जानकारी दी है RBI ने अपनी वेबसाइट पर इस फर्जी वेबसाइट का URL सांझा करते हुए इससे साफधान रहने की चेतावनी भी दी है RBI ने अपनी वेबसाइट पर ये बताया कि कुछ अग्यात लोगों ने www.indiariservband.org के नाम से एक फर्जी वेबसाइट बनाई है जिसका लेबसाइट बिलकुल RBI की ओफिशल वेबसाइट के अनुसार ही है यानि इस वेबसाइट से कोई भी इनसान धोखा था सकता है इस वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर banking verification के अलावा कई ऐसे विकल्प है जहां पर आपको अपनी bank detail सांजा करनी पर सकती है यही नहीं इस वेबसाइट पर RBI के गवर्नर उर्जित पटेल का एक लेख भी शामिल किया गया है RBI का कहना है कि ऐसी किसी भी वेबसाइट पर जाने से बचें और अपनी bank detail बिल्कुल भी share ना करें RBI ने साफ किया है कि वो अपने किसी भी customer से उसकी banking detail यानि password, CVV number, card number या account number कोई भी detail नहीं मांगती है और अगर कोई आप से ऐसी detail मांगता भी है तो आप उसे ये detail ना दे RBI का कहना है कि उसकी सिर्फ एक ही website है जिसका URL है www.rbi.org.in इसके अलावा वो कोई भी website operate नहीं करती है RBI ने दो और website से सचेत रहने की बात कही है जिनके URL है www.rbi.org और www.rbi.in ये दोनों ही website फर्जी है हाला कि India Reserve Band.org वाली website अभी भी operation में है और ये समझ से बाहर है कि अभी तक RBI ने इसे blog क्यों नहीं किया है